वेस्विक नवाचार सूचकांक में भारत का चालिसवा स्थान बरकरार नीतियायोग ने कहा प्रभावी स्टार्ट अप प्रणाली और अनुसंधान से देश में नवाचार को मिल रहा है बढ़ावा पच्मी सिंभूम के टोटो थाना शेत्र में सर्च अभियान में निकले जवान आई आई इडी विस्पोर्ट की चपेट में कोब्रा बटालियन का एक जवान शहीद मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहर कल राची से निकलेगी अम्बृत क्लस व्यात्रा राजी के दस प्रखंडों के सो अलग अलग गाओं से कल्षों में लाई जाएगी मिट्टी और राजधानी राची समेत राजी के कई हिस्तों में आज भी हुई वजरपात के साथ जोरदार बारिस मौसम विभाग ने कहा बारिस का सिलसिला 2 अक्टूबर तक रहेगा जारी नमस्कार खबर जार्खण में आपका स्वागत है मैं हूरो जूराओ और अब समाचार विस्तार से भारत ने वैस्वीक नवाचार सूचकांक में 40 मा स्थान बरकरार रखा है नीतियायो के अनुसार वैस्वीक नवाचार सूचकांक में शामिल 132 देशों की अर्थ वेवस्था में भारत का 40 मा स्थान बरकरार है या रैंकिंग विश्व बौधिक संपदा संगठन ने जारी की है 2015 में भारत का 21 सिमा रैंक था जो 2023 में 40 मा हो गया World Intellectual Property Organization के साल 2023 के इंडेक्स में भारत 2015 से लगातार अपना सुधार कर रहा है साल 2015 में भारत की रैंकिंग 81 वे पाइदान पर थी जो 8 साल में सुधार कर 40 में पाइदान पर आ गई है सरकार और निजीशेत्र में शोध और स्टार्टप एकोसिस्टम की वज़े से इनोवेशन इंडेक्स में सुधार हुआ है कोविट संकट के दौरान भारत के बैज्यानिकों ने अपने दम पर विश्व इस्तरिये शोध के जरिये आत्म निर्भर भारत की दिशा में अपना एहम योगदान दिया है बाय टेक्टनलोजी, ट्रेशी अनुसंधान, अंतिरिक्ष इलेक्ट्रोनिक्स और AI जैसे शेत्रों में इनोवेशन के लिए सरकार और निजीश्शित्र मिलकर काम कर रहे हैं नीतियायोक, CII और World Intellectual Property Organization के साथ मिलकर शुक्वार को GII 2023 को लौच करेगा मुख्यमंत्री हेमन सोरिन से आज उनके आवास से कारले में भिरला प्रद्योगी की संस्थान BIT मिस्रा के कुलपती इंद्रनील मन्ना ने मुलाकात की इस आउसर पर मुख्यमंत्री को उन्होंने आगामी 1 अक्टूबर को आयोजित BIT मिस्रा के 33 में द्यक्षान समारों में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया मुख्यमंत्री हेमन सोरिन से आज जारखंड करमचारी चैन आयोग के अध्यक्ष नीरस सिन्हा ने मुलाकात की मुख्यमंत्री से या उनकी शिष्ट चार भेंट थी हाल ही में रिटायर IPS नीरस सिन्हा को जार्खन करमचारी चैन आयो का अध्यक्ष बनाया गया था मुख्यमंत्री से आज जार्खन राजे पुलिस शिकायत प्राधिकार के अध्यक्ष पी आर के नाईज्यू ने भी मुलाकात की इस दोरान उन्होंने मुख्यमंत्री को भक्ती का अम्रित पुस्तक भेंट की भाजापा की प्रदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांडी की संकल्प यात्रा लगाता जारी है स्री मरांडी आज संकल्प यात्रा के दोरान चंदन क्यारी विधान सभाश शेत्र पहुंची इस दोरान स्री मरांडी ने राजसरकार पर जम कर निशाना साधा और राजसरकार की नीतियों पर सवाल उठाए इससे पहले संकल्प यात्रा के करम में धनबाद से बुकारों के चंदन क्यारी पहुंचने पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष का जोरदार स्वागत हुआ पार्टी कार्यकरताओं के साथ आम लोगों ने भी श्री मरांडी का स्वागत किया भाजपा के राष्टे उपध्यक्ष और राज्यके पूरो मुख्यमंत्री रगवरदास ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर स्थापित रिती रिवाज पारंपरिक वेश भूसा और परंपराओं को मानने वाले अनुसोचित जनजाती समाज के लोगों को ही स्टी जाती प्रमान पत्र निर्गत करने का अनुरोध किया स्रिदास ने केरल हाई कोट के नरनय का हवाला देते हुए मुख्यमंत्री से कार्मिक विभाग को इसे लेकर पत्र जारी करने संबंधी नर्देश देने का आगरा किया है चाइबासा के नकसल प्रभावी टोंटो थाना शेत्रे के सरजम बूरू और हाका तुमबा गाउं के पास के जंगल में आई इडी ब्लास्ट हुआ इसमें कोब्रा बटालियन का एक जवान शहीद हो गया और एक अन्य जवान खायल हुए है गंभी रवस्ता में घायल जवान को हेलिकॉप्टर से राची लाया गया है जिले के पुलिस अधिक्षक आशुतोर शेखर ने बताया कि लगातार चलाए जा रहे अभियान के दौरान सुरक्षा बलों को कई विस्फोटक भी मिले हैं उन्होंने कहा कि इसी दौरान तीन आईडी ब्लास्ट हुए जिसमें या हादसा हुआ प्रसिद क्रिशी विज्ञानिक और हरित क्रांती के जनक के रूप में प्रख्यात म.स्वामिनाथन का आच्चेन्ने में उनके निवास पर निधन हो गया वे 98 वर्स के थे स्वामिनाथन ने अपनी नीटियों के माध्यम से सामाजी क्रांती लाकर 1960 के दशक में भारत को अकाल जैसी स्थिती से बचाया भारत के महान क्रशी विज्ञानिक म.स्वामिनाथन का आज निधन हो गया तबिलाडू की राजधानी चिन्ने में उन्होंने आज सुमय अंतिम सास ली उनका जन्म साथ अगस्त 1925 को हुआ था स्वामिनाथन ने 98 साल की उम्र में दुनिया को आज अलविदा कह दिया उन्हें भारत में हरित करांती के जनक के तोर पर जाना जाता है मिली जानकारी के मताविक लबी उम्र की वज़े से आने वाली दिक्कतों के चलते उनका निधन हो गया MS स्वामिनाथन के निधन की खबर उनकी पुत्री सौमया स्वामिनाथन ने दूर दरसन को दी उन्होंने अपने पिता के योगदान को याद किया दूरी तिल ज स्वामिनाथन के लिए मुदान को फ़ामिनाथन स्वामिनाथन थी वज़े ता Emir भादो, थे घ्र लावड़ बीक्तिंफन, प्र्मीनातन थाण्यूदीए में उनकार प्रामिनाथन के घ्कते तो प्र्मूमनातन था दिंद के लिए मुदान के प्रीज फिए साश्टिकरन योजना and when he was member of the planning commission he was a member of the sixth planning commission for the first time there was a chapter on gender that was included and a chapter on environment and these are two of the contributions that he is very proud of राश्टपती द्रापदी मुर्मु ने MS स्वामिनाथन के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है सोशल मेडिया एक्सपर अपने उदगार व्यक्त करते हुएं कहा कि उनके निधन से देश को बड़ी च्छती हुई है क्रश्व एग्यानिक डॉक्टर MS स्वामिनातन के निधन से मुझे बहुत दुख हो रहा है एक दूर्दश्व व्यक्ती जिसने खाद सुरक्षा हासिल करने के लिए अथक प्रियास किया उन्हें सही माइने में हरित करांटी का जनक कहा जाता है जिन्होंने खाद्यान में हमारे देश की आत्म निर्बारता सुरेश्षित किये उन्होने क्रिश्री विज्यान में अग्रणी अनुसंधान का नित्रोत है जिसके लिए उन्हें पद्व विभूशन से लेकर पृतश्टित विश्य खाद पुर्षकार तक कई पुर्षकार मिले वो अपने पीछे भारती क्रिश्री विज्यान की एक संप्रद विरासथ च जनक की रूप में प्रसिध डॉक्टर M.S. स्वामिनाथन के निधन पर दुख व्यक्त किया है अपने संदेश में स्री मोदी ने कहा कि उनके क्रिशी शेत्र में महतपोन योगदान ने देश के लाखों लोगों के जीवन को बदल दिया और देश के लिए खादे सुरक्षा सुनिश्चित की क्रशी में अपने करांतिकारी योगदान के लावा डॉक्टर सौमिनाथन नवाचार के पावर हाउस और एक प्रेरग गुरू थे अनुसंधान और मार्ग दरशन के प्रति उनकी अटूर्ट प्रतिवदता ने अंगिनत वेग्यानिकों और नप्रवर्तकों पर एक अमिट छाप छोड़ी है मैं डॉक्टर सौमिनाथन के साथ अपनी मुलाकातों को हमेशा याद रखूँगा भारत को प्रगति करते देखने का उनका जनून अनकरणिया था उनका जीवन और कार आने वाली पीडियों को प्रेरित करेगा उनके परिवार और प्रशंश्कों के प्रति संवेदनाई उम शान्ति राजेपाल सीपी राधा क्रिशनन ने भी माहान क्रिशी वग्यानिक डॉक्टर एम एस स्वाव मीनाथन के निधन पर संवेदना प्रकट की है अपने संदेश में उन्होंने कहा कि उनका निधन अत्यंत दुखद है देश के क्रिशी और खादे सुरक्षा के शेत्रे में उनके महतपून योगदान को हमेशा याद रखा जाएगा उधर मुख्य मंतरी हेमन सुरिन ने भी डॉक्टर एम एस के निधन पर शोक व्यक्त किया है शोशल मीडिया एक्सपर उन्होंने लिखा कि श्री स्वामी नाथन के क्रिशी और सतत्विकास में दूरदर्सी खादे सुरक्षा सुनिशित करने और क्रिशी उत्पादक्ता में सुधार के लिए उनके आजवन प्रयासों को हमेशा याद किया जाएगा राची के हर्मो इस्थीत आजवसु पार्टी मुख्याला में आज मिलन समारों का आयवजन किया गया इस दौरान पार्टी के केंद्र अध्यक्ष सुदेश महतों की उपस्थिती में समर्थकों के साथ राज़त के खालिद खलील आजवसु पार्टी में शामिल हुए इस उसर पर पार्टी अध्यक्ष सुदेश महतों ने कहा की राज़ी की वर्तमान राजनितिक इस्थिती से लोगों में काफी निराशा है और यहां की लोगों को भरम में रखा गया है उन्होंने हेमन सरकार पर निशाना साधते हुए कहा की मुख्यमंत्री लगातार जाच एजंसी से भाग रहे हैं सांसद संजय सेट आज 36 गड़ में होने वाले विधान सभा चुनाओं की तैयारी को लेकर रायपूर रवाना हो गए रवानगी से पूर्व उन्होंने इस जिम्यदारी के लिए भाजपा केंद्र नेत्रत का आभार जताया है भाजपा केंद्र समीती के ओर से श्री सेट को 36 गड़ में सूरजपूर जिले के तीन विधान सभा शेत्र प्रतापूर भटगाउं और प्रेमनगर के चुनाओं की जिम्यदारी दी गई है प्रतापूर विधानसभा शेत्र से सकुन्तला सिंः पोतरे भटगाउं विधानसभा शेत्र से लक्ष्मी राजबाडे और प्रेमनगर विधानसभा शेत्र से फूलन सी मरावी को प्रत्याश्री बनाया है मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत राची के आडरे हौस परिसर से कल अमरित कलश यात्रा को रवाना किया जाएगा आजपूर्वी शेत्र संस्कृति केंद्र कोलकता और पर्याटन एवं कला संस्कृति निदेसालेस ने सहित रूप से प्रेसवारता कर इसकी जान करे दी कारिकरम समीति के सदसे चंद्रदेव सीह ने बताया कि अमरित कलश यात्रा को विभाग के निदेशक धरमेंदर दिक्षित हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगे इसके अंतरगत दस प्रकंडों के एक सो अलग अलग गाउं से कलसों में मिट्टी लाए जाएगी इन कलसों क करने का में मुखव देश से यह है कि हम लोगों को राज्य में सो गाउं में अमरित कलस यात्रा अभ्यान में अपना कुछ सहयोग देने का आउसर मिला है जारकंड सांस्क्रितिक ने देशाले को इधर नहरू युवा केंदर द्वारा तमार प्रखंड के सरजामडी गाउं में मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहट कारिकरम आयुजित किया गया नहरू युवा केंदर के विकास से ठीके नित्रत में सरजामडी गाउं से चावल और मिटी एकत्रित किया गया उधर राची जिले के इटकी प्रखन के मल्टी पंचायत में भी मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहट कारिकरम आयुजित किया गया नहरू युवा केंदर द्वारायोजीत इस कारिकरम में मल्ती पंचायत के मुख्या और अस्थान्य ग्रामिनों द्वारा घर-घर से मित्टी एकत्रित की गई नेहरू युवा केंदर धनबाद कारले में आज मेरी माटी मेरा देश अभियान के अंतरगत कूल इंडिया के सेंट्रल माइनिंग प्लानिंग एंड डिजाइन इंस्टिटूट के प्रतिनिध्यों द्वारा विभिन गाउं से एकतरित मिट्टी को अमरित कलस में भर कर जिला लगाया है के स्टॉल के साथ लजीज व्यंजनू का भी इंतजाम है हस्त शिल्प मेले में लोगों की हर रोज भीर दिख रही है मेले में अस्थानी और दूसरे राज्यों से आये दुकानदारों ने इस परियास की सराहना की और कहा कि यह एक अच्छा मंच है जिसके जड़ी उनका ब्यापार बढ़ा है और अच्छी आमदनी भी हो रही है राजस्तानी है यहाँ अचार है अलग-अलग अईटम का अचार है यह मीठा अचार भी है आवला का दूरप्वा भी है इस मेले में लोगों को एक साथ अलग-अलग राज्जियों की समगरियों को खरीदने का मौका मिल रहा है इससे ग्राहक भी काफी खुस नजर आ रहे है हस्ता शिल्प मेले की अयोजन से छोटे दुकांदारों के साथ-साथ कई जिलों और राज्जियों से आए कारीगरों को भी मुनाफ़ा हो रहा है साथ ही लोग इस हस्त शिल्प मेले में सामानों के साथ साथ मनुरंजन और फास्ट फूड का भी लुफ्ट उठा रहे हैं खोटी से जोत्सना के रिपोर्ट रामगर के भुरकुंडा निवासी आदित्य राज ने चंद्रयान तीन में काम करके पूरे जिलु को गोरानवित किया है आदित्य के भुरकुंडा पहुँचने पर गर्म जूसी से स्वागत किया गया और अस्थाने स्कूल में आदित्य को सम्मानित भी किया गया बुरकुंडा के जोहर नगर के रहने वाले सुबूद कुमार सिन्हा और उसा सुन्हा के पुत्र आदित्य राजने चंद्रियान 3 में बतौर क्वालिटी वैज्ञानिक शामिल होकर पूरी रामगड जिले का नाम रोशन किया है आदित्य की स्कूली पढ़ाई भुरकुंडा से ही हुई है आदित्य के समिशन में सामिल होने से पूरे जिले की लोग गरवानवी थें लोगों का कहना है कि आदित्य इतिहास के साक्षि बने हैं आदित्य को उनके स्कूल में सम्मानित किया गया आदिती राज इस विद्याले में 2007 के मैटिक परिक्षा के टॉपर भी रहे हैं आदिती राज ने बच्चों को सफलता के टिप्स भी दिये आदिती ने बता कि इस रूमें एक्वालिटी साइन्टिस्ट के रूप में कारेरत हैं उन्होंने बताया कि मैं इस रूमें जिस मुश्किल हालात में पहुचा हूँ उसे लेकर मैं यही कहूंगा कि इनसान को कभी हिम्मत नहीं हारना चाहिए धैरे और अनुशासन रखने पर सफलता आपके कदम चुमेगी चंद्रियान तीन में कुल एक हजार प्रिशर सिंसर और लेवल सिंसर लगे थे जो इन्धन के फिलिंग का मेजर्मेंट करता है और तीनों चीजों की निगरानी करता है इसको लगाना और यह गारंटी देना कि इस सेटेलाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसकी गारंटी देना मेरा ही काम है इस रो में काम कर रहे जारखंट के आदितिराज के चंद्रयान त्री में शामिल होने से पूरा राज्य इतिहास का गवाह बना है आदितिराज ने बताया कि वो किस तरह से इस रो में काम करते हैं साथी उन्होंनों बच्चों को मोटिवेट भी किया उनको सुनने के बाद बच्चों ने कहा कि वो भी उनके जैसा साइंस टेस्ट बनना चाहते हैं रामगर से कौशल के सोर तिवारी के रिपोर्ट राजधानी राची से सटे हुए मैकलूस की गंज को केंद्रे परियाटन मंत्राले द्वारा घोसित किये गए बेस्ट टूरिस्ट गाओं प्रुसकारों में ब्रांच मेडल से समानित किया गया है इस केंद्रे परियाटन मंत्राले द्वारा स्वन रजध और कांसे पदकों से देश भर के टूरिस्ट स्थलों को समानित किया गया जिसमें जहारखन का मैकलूस की गंज भी शामिल है केंद्रे परियाटन मंत्राले ने कल 20 परियाटन दिवस्पर दिल्ली के भारत मंडपम में सांस्कृतिक विरासत सतत विकास के संग्रशन के लिए 5 गाओं को स्वन, 10 गाओं को रजट और 20 गाओं को कास से शोयनी में सम्मानित किया है जार्खन की ओर से पर्याटन विभाग के संयुक्त सचीव मुईनुदीन राची जीला पर्याटन पददिकारी सेलेंद्र और एंगलो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधी एशले गोम्स ने केंद्रे पर्याटन विभाग के सचीव वी विध्यापती से प्रुसकार क्रहन किया अनन्त चतुर्दर्सी के अवसर पर आज सिम्डेगा जिले के विभिन मंदिरों में श्रधालों की भीड लगी रही। श्रधालों ने अनन्त देव भगवान विष्णु की विधी विधान से पूजा अर्चना की। सुनने से मन वांचित फल मिलते हैं। उन्होंने कहा कि आधिकाल से ही या पूजा होती आ रही है। भक्तों ने बताया कि भगवान अनन्त देव की पूजा से परिवार में सुख, शान्ती और संब्रिधी आती है। इस अवसर पर विशेश रूप से खीरा और मालपुवा प्रसाथ स्वरूप चड़ाया जाता है। अनन्त चतुरदर्शी का ये बरत बड़ी धूम धान से इस हनमान मंदरी प्रांगन में मनाए इसका बिधी भी धान से करने पर बहुत ही बहुत खलडाई परव है। हिंदु धर्म में अनन्त चतुरदर्शी को बहुत ही शुब दिन माना गया है। आज ही के दिन दस दिनों से चल रहे गनेश महत्सो का समापन भी होता है। सिम्डेगा से मनोच कुमार सीनहा मनु की रिपोर्ट। जारखन समेट देश भर में आज पैगंबर हजरत मुहमत के जन्म दिन पर एद मिलाद नभी का तेवहार मनाया गया। जमसितपूर के मानगो गांधी मैदान से आज सुबह जुलू से मुहमत दी निकाला गया। इस उसर पर मौलाना ने बताया कि मुहमत साहब के जन्म दिन पर अमन चैन की दुआएं मांगी गई। राजी के स्वास्त मंत्री बनना गुपता भी जुलूस में शामिल हुए। उन्होंने उम्मीद जताई की देश में गंगा जमुनी तहजीब बनी रहे। बहुत सुपतामना देता हूँ और सभी लोगों से प्रातना करता हूँ कि ये हिंदोस्तान मादरे वतन माभारती सभी धर्म धर्मावलंबियों के एक साथ रहने, खाने, पीने, जीवन जीने की एक ऐसी ब्यवस्ता है जिसमें सभी धर्मावलंबियों आपस में प्रेम और रिशने से रहते हैं। लोहर्दगा में भी जशने एद मिलाद उन नभी का तेवहार हर सो लास के साथ मनाया गया, मौके पर अंजुमन इसलामिया के नेतरत में जुलूस ए मुहमदी निकाला गया, इस जुलूस में काफी संख्या में लोग शामिल हुए, इस दौरान पूलिस की ओर से सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम किये गए थे इधर हजार इवाग में भी पेगंबर हजरत मुहमद साहब के जनम दिन को मुसलिम समुदाय ने हर सुलास से मनाया, इस दौरान सुरक्षा के व्यापक इंतिजाम किये गए थे राजधानी राची में पोस्ट मानसून के प्रभाव में आज जोरदार बारिश हुई, मौसम विभाग ने राजधानी राची समित राजध के कई हिस्सों में एक अक्टूबर से मानसून के सक्री होने का पूरवा नुमान जारी किया है, इस दौरान के इलाकों में हलकी और मध्यम दर्जे की बारिश के साथ वजरपात हो सकती है, विभाग ने 30 सितंबर को राजध में अलग-अलग स्थानों पर आंधी ब रक्शनी और आसपास मध्य भागो में भारी बारिश की संभावना वहीं एक और दो अक्टूबर को राजध के उत्तर पूर्वी और रक्षिन पश्टमी हिस्सों में भारी बारिश की संभावना है और अंतमे मुख्यसमाचार एक बार फिर वैस्विक नवाचार सूचकांग में भारत का 40-वा स्थान बरकरार नीतियायोग ने कहा प्रभावी, स्टार्ट-अप, प्रणाली और अनुसंधान से देश में नवाचार को मिल रहा है बढ़ावा पच्मी संभूम के टोटो थाना शेत्र में सर्च अभियान में निकले जवान आई, आई इडी विस्पोर्ट की चपेट में कोबरा बटालियन का एक जवान शहीद मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहट गलरांशी से निकलेगी